ना चेड़ें अगर टिक्टोकर्स अगर अपनी आई पे आ गए तो फिर किसी को जीने नहीं देंगे सुभे सुभे भेंचो दो तुम लोग तो मेगा पिक्सल का कैमेरा आउन करके चुतर फेला के ऐसे वीडियो बना रहे हो अरे शरम करो कंजरी मादे बचियो दगड़ दली मादे बचियो कुछ अच्छा काम करो अच्छे वीडियो बनाओ है एवरिवन इट्स मीजैन भई आज हम बात करेंगे टिक्टोकर्स के हवाले से टिक्टोकर्स फिर से यूट्यूबर्स की गार्ण उगली करना चाते हैं लेकिन उनको पता भी नहीं चलेगा कि उनकी जान पता नहीं कब यह गुज जाएगा तो पिछले दिनों काश्यान फ्रॉम दर इडियर्स को एक शूट पर बुलाए गया था जहां पर शेज नाम का यह टिक्टोकर उसके साथ था और उसके साथ थी साथ पकोड़ी समोसी नाम की यह बंदी भी साथ थी हाँ भई नाम ही है नाम ही है ठीक है और हाँ मैं ना समोसी बहुत शोक सखाता हूं और यह जो लड़की है यह इंस्टेग्राम पर मेकप की वीडियो वगेरा बनाती है और हाँ इन दोनों ने मिलकर शेज ने और काशान को एटिट्यूट दिखाया जो के काशान को यह बात बिलकुल भी पसंद नहीं आई तो काशान ने अपने इंस्टेग्राम पर वीडिय कि मेरे साथ कोई टिक्टॉकर श्याइज नाम है उसका नाश्चा रदव अपने टिक्टॉक उसको घड़ा किया वाता और साथ में कोई मॉडिल ये ब्लॉगर है समोसी नाम है समोसी और उनके मिनियन जो हैना वो फॉल्वर्स हैं और यार गेटिंग स्पॉंसर्स वह अजी करते हैं यह पहले पहले यह शकल देखो और अब मुझे बताओ कि इस शकल पर एटिटूर्ट बनता है यह इस शकल पर चालान करना चाहिए कि नंगे मूं यह पब्लिक प्लेस में चल कैसे रहा है और हाँ भाई काशान की इस बात पर मैं बिल्कुल एगरी करता हूं क्यूंकि जब मैंने स्टार्डिंग की ती टिक टॉक से ही की ती तो मैं इनके मीटप्स में जाता था तो वहाँ पे ना है भाई यह ऐसे शो आफ करते थे और इतना एटिटूड इसमें होता था कि बस हो करें हुए हुआ है आँ भाई लोग समोसी की की बैसिते हमית काशाहां ड़िए है कि दूज सब्सक्राइब सुना हवे है कहां अब मैं अब है तो मैं ऐसार्डिंग यह乾 topics क्यूंति हो फुलिक्श्विस स्वाग्रुपर सब्सकर अगभार्भाण बगाए बहुत जब बहुत ज़ता लाफटर फिल्ड कर बाया इनमें इतना सदा गुरूर था कि बिल्कुल आउट आउट अप स्पेस फिल कर दे लिए कहत खाइन भाई ने रिसंग लिए एक विडियो ब्लोड केस में उन्हें पर टागेट कि समोसी कोन है कोई ब्लॉगर मॉडल इनको तो स्पोंसर्शिप से मिलती है यह को तो मापको बता दूब कि शांट आई कि मैं एक आर्टिस्ट हूँ एक ब्लॉगर हूँ आप अच्छी खासे टाइम में मैनत करके कॉंटेंट से अपने नाम बिनाया है माना के मेकप आर्ट टेलेंट है लेकिन एटिटूड चाहे टिक्टोकर्स में हो या एटिटूड चाहे इंस्टेग्रामर में हो एटिटूबर में हो लेकिन एटिटूड बहुत बुरी चीज़ है बाई बाई किस बात का एटिटूड जाना तो हमें कबर में ही है ना बाई ये दुन्या फानी है सुकून दो कबर में ही है असली दुन्या दूसरी कोई और है देखो समोसी मुझे तुमसे कोई मसला नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है बस मुझे मसला है तुम्हारे इस नाम से इस समोसी क्या नाम है तुम एक मैं एक आइडिया देता हूँ कि कि तुम नाम रख लो अपना जले भी क्योंकि तुम ना बातों को जले भी कि तरह गोल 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 गुमाती हो वेल डन गालिया हो निए पूर हाँ पिलीज समोसी ये बाद आप नोट कर लें कि आपके जो फ्रेंड्स हैं वो दे इडियेट्स के पेज पेज पे जाकर उनको अंकल अंकल के कमेंड कर रहे हैं अगर हमारे मेंसे कोई आपको कमेंड करें अंटी या कुछ भी बोले तो आप लोग बोल देंगे यार बोड़ी शेमिंग हो रही है ओ माई गोड़ यह हो रहा है ओ माई गोड़ जलजला आ रहा है तो प्लीज आप अपने दोस्तों को रसी बांदें फिर अगर हम कुछ बोलेंगे फिर आप लोग बोलेंगे यार ओ माई गोड़ ओ माई गोड़ तो प्लीज बी कैलफुल और हाँ ये जो-अंकल वोर यो बडीशेमींग कर रहे हो तो ये पिल्कुल गलत बात है, ठीक है? हर कोई अपने मतलब अपनी होसान है, हर किसी मैं, तो हर कोई अपने में खुबसूरत है, ठीक है? ओल डन, डालिया होनी जाहे है यार! और अब हमने सब की बात सुन लीए, समोसी की भी काशान की भी अब हम बात सुनते हैं सदके के बकरे की अब उमीदे सब लोग ठाक होंगे तो कल मुझे काफी मेंचन आये एक वीडियो में और वो वीडियो अपलोड की हमारे बड़े अच्छे मौतरम काशान भाई जो कि लास्टाइम हमारे साथ शूट पर भी थे सर वो वीडियो देखने के बाद मुझे एक ही चीज नज़र आई और वो है जैलिसी हाँ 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 हम जैलिस होते हैं भाई इस बंदे ने गाना भी निकाला है जिसमें टार्जन कम अघोरी ज्यादा लग रहा है क्या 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 भाई लो आपको देख लिया कि एक फोन से इसने सब कुछ दिखा दिया और तभी इसको प्यार मिला है लोगों का और आप वोला उसके मालिक का भी बवासीर एक आम समस्या है इसके लिए वैद रिशी का अर्शकल्ब एक सेफ और क्लिनिकली टेस्टेड आयुर्वेदिग इतना प्यार करती है जो के आज को आज अटक गया अटक गया मुन्ना अटक गया आज को नहीं नहीं आज कि अपे क्या हो रहा इस टाइम टू जोग मैं आप लोगों के एक जोग सुनाता हूं एक बार की बात है शेज गया था चिडियागर अपने कजन्स की शादी में जहां पर मतलब वह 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 क्या भाई शेज की क्या मतलब वह थी ना जो मतलब एंट्री देंट्री खली वाली बिल्कुल खली वाली अप्र आपको नहीं मिला सही है तो मैं आपसे इतना चाहूंगा अगर आप बात करते हैं टैले की तो अगर टैलेंट ना होता तो यह जितने भी sponsor और जितने भी audience प्यार करने वाली वह हमारे पास ना आती अगर वह आपको आज तक प्यार नहीं मिला तो इसमें का कसूर नहीं सो प्लीज इस चीज़ को इगनौर करें और हमें ना चेड़ें अगर अपनी आई पे आ गए तो फिर किसी को जीने नहीं देंगे भाई यह तो डरा रहा है क्या कर लेगा नहीं तु कर क्या लेगा कम से कम तु काटे गा ना कोई बादनी में injection लगवा लूंगा है यह बहुत खतरनाक इंसान है गुदी पे चक मार के जाड़ियों में लगे जाता है और जाड़ियों में लेचकर कहता है चार पीओगे पापे खाओगे और गाइस यह इसलिए ऐसी हरकते करते हैं ताके यह यूट्यूबर बड़े बड़े यूट्यूबर्स और केरी मिनाटी की नजर में आ जाए ताके केरी मिनाटी वाले इन पर रोस्ट बना है बेटा ऐसा होने नहीं वाला क्यूंके उन टिक टॉक वर्सिस यूट्यूब की तुम क्या बात करते हो यार क्या बात करते हो यार क्या बात करते हो यूट्यूबर्स ने उनकी भी मार दिये जिनके मिलियंस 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 इंस्टेग्राम और टिक टॉक पर फोलोवर्स हैं अगर आप लोगों को यह वीडियो पसं कि अब देखा और जा जा यदा दिलाओं क्या याद दिलाओं क्या याद दिलाओं क्या